Hello everyone, welcome to study point. Study point YouTube channel पर आपका स्वागत है। इस पर्टिकुलर वीडियो सेशन में आज हम UPPCS PRE EXAM, जिसकी एग्ज़ाम की डेट है 28 अक्टूबर, इस एग्ज़ाम के लिए उत्तर प्रदेश से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट CURRENT AFFAIRS के क्वेश्चंस और GK क्वेश्चंस को डिस्कस करेंगे। और ये क्वेश्चन आपके UPPCS एग्ज़ाम के साथ साथ VDO के एग्ज़ाम और अन्य सभी एग्ज़ाम के लिए इंपॉर्टेंट है। और इसमें 25 क्वेश्चन है और ये PART 10 है। इससे पहले PART 1 से लेकर के PART 9 चैनल पे अपलोड है, आप उसको भी देख सकते हैं। 10 मिनट के वीडियोज़ हैं और उसमें आपके 25 क्वेश्चंस तैयार हो जाएंगे आसानी से। तो चलिए शुरुआत करते हैं उत्तर प्रदेश से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट CURRENT AFFAIRS और GK के क्वेश्चंस। पहला क्वेश्चन है, निम्नलिखित किस स्थान पर भारत की प्रथम चीनी मिल स्थापित की गई थी? चार ऑप्शन है, धामपुर, मवाना, प्रतापपुर और शामली। और इसका सही आंसर है प्रतापपुर, क्योंकि ये भारत की प्रथम चीनी मिल है तो ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और कई बार ये क्वेश्चन पूछा भी गया है एग्जाम में। तो option C is our correct answer, Pratappur. और इससे पहले सुबह 6 बजे ज्योग्राफी के कुछ रिवीजन्स के क्वेश्चन मैंने चैनल पे अपलोड किए हैं, आप उसको भी देख सकते हैं। उसमें एक क्वेश्चन का मिसप्रिंट हो चुका हो, हुआ है और उस, उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स और कमेंट बॉक्स में पिन कर दूंगी, आप उसको भी देखिएगा। उसमें 25 इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो कि आपके आने वाले एग्जाम, UPPCS एग्ज़ाम और VDO के एग्ज़ाम के लिए इंपॉर्टेंट हो सकते हैं। और नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस प्रकार के रेशम का उत्पादन उत्तर प्रदेश में होता है? ज्योग्राफी के वीडियो में एक क्वेश्चन था एरिया से रिलेटेड कि कौन से कंट्री का एरिया सबसे ज़्यादा है। इसमें क्वेश्चन मिसप्रिंट है, उस क्वेश्चन को आप लोग स्किप कर दीजिएगा। फिलहाल हम लोग ये क्वेश्चन पढ़ते हैं, निम्नलिखित में से किस प्रकार के रेशम का उत्पादन उत्तर प्रदेश में होता है? चार ऑप्शन दिया है, सहतूती रेशम, टसर रेशम, अरंडी रेशम और मूंगा रेशम। तो इसमें से जो उत्तर प्रदेश में जिसका उत्पादन होता है वो होता है मूंगा का नहीं होता है, बाकी तीनों का होता है। तो चौथा जो है ये एलिमिनेट हो जाएगा, जिसमें 4 ऑप्शन होंगे वो कट जाएंगे। जैसे ये, ये नहीं होगा आंसर, ये भी नहीं होगा और हमारा आंसर हो जाएगा 1 2 3। उत्तर प्रदेश में सहतूती रेशम, टसर रेशम और अरंडी रेशम का उत्पादन होता है। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, ज्योग्राफी में भी ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है, इसलिए option C is our correct answer. Next question है, वर्ष 1920 में बी आर अंबेडकर के लंदन प्रवास वाले घर को निम्न में से किस राज्य सरकार ने खरीदने का निर्णय लिया है? चार ऑप्शन दिया है और इसका सही आंसर होगा महाराष्ट्र सरकार ने। महाराष्ट्र सरकार ने बी आर अंबेडकर के लंदन प्रवास वाले घर को खरीदने का निर्णय लिया है। Option B is our correct answer. Next question important question है, निम्न में से कौन कालाजार का कारक है?
चार ऑप्शन दिया है और इसका सही आंसर होगा Leishmania. Option C is our correct answer. Leishmania kala-azar का कारक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किन स्थानों पर software technology parks of India S T P I स्थित है? चार ऑप्शन दिया है, पहला है नोएडा, दूसरा है कानपुर, तीसरा है लखनऊ, चौथा है वाराणसी। आपको बताना है कि किन किन जगहों पर software technology park of India स्थित है। इसमें से आपको जैसे कि वाराणसी, वाराणसी में नहीं है, तो ऑप्शन चार जहाँ जहाँ पर होगा वो एलिमिनेट हो जाएगा। जैसे कि चौथा एलिमिनेट हो जाएगा, बी वाला भी एलिमिनेट हो जाएगा, ए वाला भी एलिमिनेट हो जाएगा। बचता है हमारा वन टू थ्री, यानी कि नोएडा, कानपुर और लखनऊ में software technology parks of India स्थित है और वाराणसी में नहीं है। इस प्रकार हमारा ऑप्शन सी सही आंसर हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न को सुमेलित कीजिए। देखिए लिस्ट ए में कुछ लोकगीत दिए हैं और लिस्ट टू में उनके विषय के बारे में बताया गया है, तो आपको सही मैच करा करके इन चारों में से सही आंसर को बताना है। तो पहला है बिरहा, इसमें दिया है इसका गायन मुख्यतः ब्रज क्षेत्र में होता है, विशेषकर भगवान हनुमान की उपासना के लिए। तो बिरहा का सही आंसर हो जाता है, ये नहीं होगा, बिरहा का सही आंसर हो जाता है दैवीय भावना और परालौकिक आध्यात्मिक भावना से परिपूर्ण गायन, ये हो जाएगा बिरहा का, यानी कि ए का बी। नेक्स्ट है लंगूरिया। तो लंगूरिया ये होता है, इसके विषय में है प्रियतम की विरह या मिलन की प्रेरणा से संबंधित गीत। तो ये हो जाएगा लंगूरिया का डी हो जाता है और बिरहा का टू हो जाएगा। कजरी, कजरी होता है वर्षा ऋतु में गाया जाने वाला गीत है। और लास्ट बचता है रसिया, इसका हो जाएगा ए, यानी कि इसका गायन मुख्यतः ब्रज क्षेत्र में होता है, विशेषकर भगवान हनुमान की उपासना के लिए। तो इस तरह हमारा आंसर हो जाता है option D. Option D is our correct answer. Video को पॉज करके ये ज़रूर आप लोग याद कर लीजिएगा, इंपॉर्टेंट है ये, इंडिविजुअली भी पूछा जा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भाम बांध निर्मित है किस नदी पर? चार ऑप्शन दिया है, तापी नदी, नर्मदा नदी, कृष्णा नदी और भीमा नदी पर। तो इसका सही आंसर हो जाएगा भाम नहीं, भाम बांध निर्मित है तापी नदी पर। Option A is our correct answer. Next question है, निम्न पर विचार कीजिए। पहला है इलाहाबादी सुरखा, दूसरा है बनारसी साड़ी, तीसरा है लखनऊ चिकन, चौथा है मलिहाबादी दशहरी और पांचवा है काला नमक चावल।
आपको बताना है उपर्युक्त में से कौन भौगोलिक उपदर्शन रजिस्ट्री में दर्ज है। तो इसका सही आंसर होगा सभी, एक दो तीन चार पाँच, ये सारे भौगोलिक उपदर्शन रजिस्ट्री में दर्ज हैं, जो कि है इलाहाबाद सुरखा, बनारसी साड़ी, लखनऊ चिकन, मलिहाबाद दशहरी और काला नमक चावल। Option D is our correct answer. D is our correct answer. Next question है, उत्तर प्रदेश के किस शहर को सिराज हिंद के नाम से भी जाना जाता है? ये क्वेश्चन कई बार पूछा भी गया है। इसका आंसर होगा Jaunpur. Option C is our correct answer. Next है, on the origin of species नामक पुस्तक की रचना किसने की है? इसकी रचना की है चार्ल्स डार्विन ने। Option D is our correct answer. Next question है, उत्तर प्रदेश के निम्नलिखित जनपदों में किसकी सीमा सर्वाधिक अन्य भारतीय राज्यों से लगती है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, फिर से देख लेते हैं। उत्तर प्रदेश के निम्नलिखित जनपदों में किसकी सीमा सर्वाधिक भारतीय राज्यों से मिलती है? तो ये है Sonbhadra. Option C is our correct answer. और सोनभद्र की सीमा लगती है, ये भी आपको याद कर लेना है, एमपी से, एमपी से, छत्तीसगढ़ से, बिहार से और झारखंड से, चार से, चार से लगती है। ये है सोनभद्र, नाम है एमपी, छत्तीसगढ़, बिहार और Jharkhand. Option C is our correct answer. Next question है, निम्नलिखित में से कौन यंग बंगाल आंदोलन के प्रेरणा थे? प्रणेता थे कौन यंग बंगाल आंदोलन के? तो ये थे Henry Louis Vivian Derozio. Option B is our correct answer. Next है, निम्न में से कौन सा युग्म सही सुमेलित नहीं है? चार दिया है, पहला दिया है सहेत महत श्रावस्ती, ये सही है। भीतर गांव कानपुर देहात, ये भी सही है। गोरखपुर पहाड़ी, ये गोरखपुर नहीं होगा, ये होगा महोबा, महोबा होगा, तो ये गलत है, तो सही सुमेलित नहीं है, हमारा आंसर सी हो जाएगा। लास्ट है बेगम समरू द्वारा बनाया गया चर्च, ये मेरठ में है, जो कि सही है। इसके साथ साथ आपको ये भी याद कर लेना है कि सहित महत श्रावस्ती होगा, भीतर गांव कानपुर देहात होगा, बेगम समरू द्वारा बनाया गया चर्च मेरठ होगा, पर गोरख पहाड़ी ये होगा, गोरखपुर नहीं होगा, ये होगा महोबा। अलग अलग भी आपको याद कर लेना है, पूछा जा सकता है एग्जाम में। फिलहाल option C is our correct answer, जो कि सही सुमेलित नहीं है।
नेक्स्ट है, केंद्रीय मधुमक्खी पालन अनुसंधान संस्थान कहाँ पर स्थित है? चार ऑप्शन दिया है, तो ये स्थित है पुणे में। Option C is our correct answer. Next है, निम्नलिखित युग्मों पर विचार कीजिए और जो सही है वो आपको बताना है। तो पहले में दिया है कांग्रेस अधिवेशन और उसका बताना है कि स्थान क्या कहाँ पर हुआ था ये कांग्रेस अधिवेशन। पहला 1887 का मद्रास में हुआ था, सही है। 1906 का कलकत्ता में हुआ था, ये भी सही है। 1924 का बेलगांव में हुआ था, ये भी सही है। और 1929 का लाहौर में हुआ था, ये भी सही है। तो सभी सही हैं, आपको ये याद कर लेना है कौन से साल में हुआ था कांग्रेस अधिवेशन और उनका स्थान क्या था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस स्थान पर विश्व का सबसे बड़ा और ऊंचा भारतीय राष्ट्रीय ध्वज फहराया गया? चार ऑप्शन दिया है, फरीदाबाद, चंडीगढ़, लखनऊ और पुणे में। इसका सही आंसर हो जाता है Faridabad. Option A is our correct answer. Next question है, उत्तर प्रदेश का सबसे लंबा नदी सेतु किस नदी पर बनाया गया है? और इसका सही आंसर हो जाता है घाघरा नदी पर। Option A is our correct answer. Ghaghara नदी पर उत्तर प्रदेश का सबसे लंबा सेतु बनाया गया है। नेक्स्ट है, अंतर्राष्ट्रीय चावल अनुसंधान संस्थान कहाँ स्थित है? कई बार क्वेश्चन रिपीटेड है। तो ये स्थित है फिलीपींस, जिसकी राजधानी है Manila. Option C is our correct answer. C हमारा सही उत्तर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन उत्तर प्रदेश का सबसे बड़ा उद्योग है? चार ऑप्शन है, वस्त्र उद्योग, चीनी उद्योग, सीमेंट उद्योग और चर्म उद्योग। तो इसका सही आंसर हो जाएगा वस्त्र उद्योग। वस्त्र उद्योग उत्तर प्रदेश का सबसे बड़ा उद्योग है। Option A is our correct answer. अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा राज्य स्वाइन फ्लू से सर्वाधिक प्रभावित रहा? ज़्यादा इफेक्ट कहाँ, इफेक्टेड स्टेट कौन सा था स्वाइन फ्लू से? तो ये था Gujarat. Option C is our correct answer. C हमारा सही उत्तर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश के निम्नलिखित में से किस स्थानों पर नक्षत्रशाला स्थित है? ये पूछा गया कि कहाँ कहाँ पर नक्षत्रशाला है। तो लखनऊ में भी है, गोरखपुर में भी है, रामपुर में भी है। तो इस प्रकार सही आंसर हो जाता है उपयुक्त सभी। Option D is our correct answer. Next question है, उत्तर प्रदेश में राष्ट्रपति शासन सर्वप्रथम किस वर्ष लागू किया गया था? क्योंकि ये उत्तर प्रदेश में सबसे सर्वप्रथम लागू किया गया राष्ट्रपति शासन था, तो क्वेश्चन इंपॉर्टेंट हो जाता है और इसका सही आंसर हो जाएगा वर्ष उन्नीस सौ अड़सठ में, 1968 में। Option B is our correct answer है। तो डेट याद कर लीजिए, 25 दो उन्नीस सौ अड़सठ से लेकर के पच्चीस दो उन्नीस सौ उनहत्तर तक लगा था ये। तो याद कर लीजिएगा, फिलहाल option B is our correct answer. Next है, निम्नलिखित में से किस स्थान पर उत्तर प्रदेश का एकमात्र जैन संग्रहालय स्थित है? फिर से पढ़ देते हैं क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किस स्थान पर उत्तर प्रदेश का एकमात्र जैन संग्रहालय स्थित है? क्योंकि ये उत्तर प्रदेश का एकमात्र जैन संग्रहालय है तो क्वेश्चन इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो ये है मथुरा में। Option B is our correct answer. ये इस वीडियो का लास्ट क्वेश्चन है जो कि इम्पोर्टेंट भी है। गुलाबो और शिताबो क्या है? चार ऑप्शन है। उत्तर प्रदेश की पहली कठपुतली, उत्तर प्रदेश की पहली ग्लव्स कठपुतली, और तीसरा है कथक की उत्कृष्ट नृत्य नृत्यांगनाएँ, चौथा है हाथरस की विशेष प्रकार की नौटंकी। तो गुलाबो और शिताबो है ये उत्तर प्रदेश की पहली ग्लव्स कठपुतली। Option B is our correct answer. बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, याद कर लीजिएगा, गुलाबो और शिताबो। तो ये कुछ उत्तर प्रदेश से रिलेटेड क्वेश्चंस थे और आई होप ये वीडियोस आपके आने वाले एग्जाम जैसे कि UPPCS exam, VDO exam के लिए बहुत इंपॉर्टेंट हो। Thank you so much for watching. Thank you.